महा सती सीता चरित्र आधारित पुस्तक तमाच लेखन वर्दमान तपो निदी आचार्य देव शीमद विजय भुवन भानू सुरिश्वर्जी महाराजा उपदेश माला शास्त्र मां गुरु शीष्य ने कलाज कहे जो पेलो सफेद कागडो किवो कागारोल मचावेशे तियां गुरु नी आबन्या वालो शीष्य तरत कहे हाजी शेमाहाजी काडा कागडा ने धोडो कहे एमा शू शीष्य जोई शक्तो नथी या शीष्य शू एवो अडबंग छे के कागडो धोडो न होई काडो ज होई एतनू समझी शक्तो नथी ना जोई शक्तो चक्तो परंतुम गुरुनी प्रतिय आः आमाण्या के शीष्य गुरु वचन नो शामनो न करे तथास्तू करी स्विकारी ले पची न समझायू होई एकांत मलता गुरुने विनाई प्ुरवक खुलासो पूछे दाखला तरीके प्रस्तुत्मा पूछे साहेब जी मने तो कागडो कालो देखाये छे तो आपशी ये दोडो कहे हो एनो भाव हुँ समझी शक्यो ने तियां गुरु समझावे के जो महानु भाव कागडो बहार्थी रंगे कालो छे परन्तु अंतर थी एक गुणे करी अने दोडो छे केम के एने जो रस्ता पर कशूं खावानू पड़ेलू मले तो ए एकलो नहीं खाए परन्तु जाड पर थी के मकानना छापरा पर थी कागा रोड मचावी ने पोताना जात भाईयोंने एक खावा माटे तियां भेगा करे छे एमा एनी परार्थ व्रत्ती छे एक गुण छे माटे ए दोडो अर्थात उजवल छे जेने एकली स्वार्थ माया होई ए अंतर्थी मेला छे काडा छे बहार्थी भले उजडा होई परार्थ वरत्ती मा मानसाई छे मानस जातने कागडाना अद्दिल माती शिखवा मले चे के बले तमें बाहिय रूपे रंगे के कपडे सारा रूपाला उजडा न हो परन्तुन तमें हैया थी उजडा रहो ए माटे स्वार्थ माया गउन करी दै परार्थ व्रत्ती वाडा बना बिजानू बलू करी छुतू बिजाने आपने के आपने चीजवस्तू काम मा हो तमारा कामकाज साधिता बिजानो विचार उभो राखो जेथी तमें एने विग्नरूपन बनो एननू बगडे एउन तमारा हाथे के तमारा बोल थी काई न था जो आ परार्थवरत्ती नहीं होई तो तमें कागडा थी पन हलका गणाशो अगनान अबू जी कागडा मा आटली अकल होई तो समझदार होवानो ठेको राकनार आपना मा एटली अकल ना होई तो पछी आपनामा मानो प्याशी मान साइशी करी शके ना कोई तारा गुणों मा सरवाडा युगो सुधी जड़ हड़ से हुवन भानू ना अजवाडा युगो सुधी जड़ हड़ से हुवन भानू ना अजवाडा